नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं पंजाब और गुजरात के बीच होने वाले आज के धमाकेदार मुकाबले को। ये मुकाबला दोस्तों मोहाली में खेला जाना है, यानी Punjab cricket association Bindra stadium में ये मुकाबला खेला जाएगा। दोस्तों पिच रिपोर्ट आज के मुकाबले में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों आपने जो पिछले दो तीन दिनों से मैच चल रहे हैं उनको देखा है तो वहाँ पर आपको या तो स्पिन ट्रैक देखने को मिला है या दोस्तों आपने बड़े स्कोर यहाँ पर देखे हैं, लेकिन ऐसा आज के मुकाबले में नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों जो ये विकेट है ना, सबसे पहले अपन ग्राउंड की डायमेंशन के बारे में बात करेंगे तो अभी तक जो मुकाबले हो रहे थे वो लगभग 68 हाईएस्ट बाउंड्री होती थी, लेकिन आज के मुकाबले में ये बाउंड्री आपको 77 दिखने वाली है, यानी कि सामने की जो बाउंड्री रहेगी वो 77 मीटर की रहेगी। वहीं साइडों की बाउंड्री की बात करें दोस्तों ये 72 की रहने वाली है, मतलब आज ग्राउंड काफ़ी बड़ा रहने वाला है और इसका फ़ायदा दोस्तों स्पिनर निश्चित तौर पर उठाने वाले हैं। अब दोस्तों बात करें तो इस ग्राउंड पर जो पिछले 2019 के बाद से मुकाबले हुए हैं उनकी, तो दोस्तों अभी तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 159 का यहाँ पर एवरेज रहा है और दोस्तों 80% मुकाबले चेस करने वाली टीम ने यहाँ पर जीते हैं। मतलब आज भी कप्तान टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला करेगा और दूसरी पारी में दोस्तों इन रनों को चेस करने की पूरी कोशिश करने वाला है। अब दोस्तों बात करें इस पिच रिपोर्ट से, यानी ये पिच रिपोर्ट यानी ये पिच किस प्रकार के सेक्शन को सपोर्ट करने वाली है, यानी कि बल्लेबाजों को करेगी या फास्ट बॉलरों को करेगी या फिर स्पिनरों को करने वाली है। सबसे पहली चीज़ दोस्तों यहाँ पर अपन बात करेंगे बैट्समैन से, तो बल्लेबाजों को दोनों ही इनिंगों में बल्लेबाजों को दोनों ही इनिंगों में दोस्तों काफ़ी संभल कर खेलना है। मतलब दोस्तों थोड़ा बहुत अगर बल्लेबाज हिट करने को देखता है तो निश्चित तौर पर यहाँ पर विकेट गंवा देगा, क्योंकि दोनों ही इनिंगों में फास्ट बॉलरों को अच्छी खासी स्विंग यहाँ पर मिलने वाली है और इसका फ़ायदा दोस्तों फास्ट बॉलर निश्चित तौर पर आज निकालने वाले हैं। दोस्तों आपको बता दें इंटरनेशनल क्रिकेट में जो गुड क्वालिटी के बल्लेबाज होते हैं या दोस्तों बड़े बल्लेबाज होते हैं, निश्चित तौर पर वो यहाँ पर बड़ा स्कोर कर कर आपको देने वाले हैं। मतलब छोटे और युवा बल्लेबाज जिन्हें एक्सपीरियंस कम रहता है वो बल्लेबाज यहाँ पर विकेट गंवा सकते हैं, तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखिएगा। अब बात करें फास्ट बॉलरों के बारे में, तो दोस्तों जैसा हमने बताया स्टार्टिंग में यानी कि गेंद स्विंग होगा तो वहाँ पर हमें फास्ट बॉलर विकेट निकाल कर देने वाले और यही फास्ट बॉलर यदि डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं तो दोस्तों ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ये बॉलर हम ये इन बॉलरों को दो मौके मिलने वाले हैं विकेट लेने के, क्योंकि बाउंड्रियाँ बड़ी हैं तो निश्चित तौर पर दोस्तों फास्ट बॉलर यहाँ पर विकेट निकाल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें मतलब बल्लेबाजों की एक बात बताना भूल गए हैं दोस्तों, जो भी बल्लेबाज यहाँ पर थोड़ा बहुत स्टार्टिंग में संभल कर खेलता है तो निश्चित तौर पर बड़ा स्कोर यहाँ पर खड़ा कर कर दे देगा। और दोस्तों ऐसा नहीं है कि ओपनर या टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज बड़ा स्कोर कर कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों हमारे लिए लगभग बात करें तो टॉप ऑर्डर से लेकर नंबर छः तक बल्लेबाज इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और इन्हीं बल्लेबाजों में से आपको आपकी टीम तैयार कर कर चलनी है। आपने पिछले कुछ मुकाबले देखे हैं, वहाँ पर टॉप फोर बल्लेबाज हमें बड़ा स्कोर कर कर दे रहे थे तो हम उन्हें अपनी टीम में पिक आसानी से कर रहे थे। यानी कि आज के मैच में सिर्फ और सिर्फ इन्फॉर्मेशन के आधार पर ही आप head to head small league की टीमें जीत सकते हैं। यानी यूं कहें दोस्तों तो एक तरफा मुकाबले की उम्मीद आज बिल्कुल भी नहीं रहने वाली है। दोस्तों अपन ने बात कर ली है बैट्समैन की, अपन ने कर ली है फास्ट बॉलरों की बात, अब आते हैं अपन स्पिनरों की बात। दोस्तों स्पिनरों के लिए इस ग्राउंड पर ज़्यादा कुछ नहीं है, मतलब देखें तो फास्ट बॉलिंग और स्पिनर बॉलिंग बराबर विकेट यहाँ पर निकाल कर, लगभग बराबर विकेट निकाल कर दे रहे हैं। इसका सबसे बड़ा कारण दोस्तों ये है कि बाउंड्रियाँ बड़ी बड़ी हैं तो स्पिनर अपनी दोस्तों फिरकी में बल्लेबाजों को फंसाते हैं और दोस्तों बाउंड्रियों के अंदर ही इनको कैच आउट कर देते हैं। बहुत बड़ा कारण दोस्तों ये रहने वाला है। और दोस्तों अब आपको बता दें स्पिनर जो सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करने वाले हैं दोस्तों उनको थोड़ी परेशानी होगी क्योंकि थोड़ा बहुत ड्यू आज के मुकाबले में देखने को मिलने वाला है। अब यदि पिच की बात करें दोस्तों तो पिच दोनों ही इनिंगों में लगभग समान रहने वाली है, सिर्फ और सिर्फ एक अंतर देखने को मिलेगा कि पहली इनिंग में दोस्तों जो बॉलर बॉलिंग करेंगे उनको ड्यू परेशान नहीं करेगा और दूसरी इनिंग में जो स्पिनर रहने वाले हैं उन्हें थोड़ा बहुत परेशान ड्यू यहाँ पर करने वाला है। बाकी विकेट दोस्तों दोनों ही इनिंगों में एकदम सेम रहेगा, ऐसा नहीं रहेगा दोस्तों कि पहली इनिंग में मतलब पहली इनिंग के बाद पिच ड्राई हो जाए, बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगा, लगभग सेम विकेट आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये तो हुई पिच रिपोर्ट की बात। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ के स्टैटिस्टिक्स के बारे में। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में छः मुकाबले अभी तक खेले गए हैं और चार बार चेस करने वाली टीम ने जीते हैं। दोस्तों जैसा कि हम बता रहे थे अस्सी परसेंट मुकाबले चेस करने वाली टीम जीत रही है। इसका मतलब दोस्तों आपको सेकंड इनिंग के मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों टी ट्वेंटी में एवरेज स्कोर 183 रहा है, लेकिन अपन बात कर रहे हैं दोस्तों टी ट्वेंटी डोमेस्टिक जिसमें आईपीएल के कुछ मुकाबले शामिल हैं, लेकिन आपको बता दें 2019 के बाद से ये दूसरा ही मुकाबला होने वाला है। दोस्तों सत्तावन मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं, बत्तीस मुकाबले चेस करने वाली टीम ने यहाँ पर जीते हैं। हालांकि ऐसे में एवरेज स्कोर 166 रहा है, लेकिन हमने बताया है 2019 के बाद से ये स्कोर दोस्तों थोड़ा गिरा है और 159 पर आ गया है, मतलब 155 से लेकर एक सौ पैंसठ तक आपको स्कोर देखने को मिल जाएगा और ज़्यादा कुछ दोस्तों पाँच आठ नंबर पाँच आठ रनों का अंतर आने वाला है, बाकी इसी के आसपास आपको स्कोर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यदि बात करें यहाँ पर तो बारह बार डेढ़ सौ से कम स्कोर हुआ है, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा आपको यही स्कोर दिखेगा, मतलब कि 150 से लेकर एक सौ सत्तर के बीच में स्कोर दिख जाएगा। दोस्तों अब बात करें रिसेंट मुकाबलों के बारे में जो इस ग्राउंड पर खेले गए हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों पिछले ही मुकाबले की, जो कि टूर्नामेंट का दूसरा ही मुकाबला था, आईपीएल का दूसरा ही मुकाबला था, जिसमें पंजाब किंग्स ने सात रनों से यहाँ पर जीत दर्ज की थी। क्योंकि ये मुकाबला थोड़ा बारिश मतलब बारिश की भेंट चढ़ गया था, तो डकवर्थ लुईस नियम के आधार पर पंजाब ने इस मुकाबले को जीता था। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है दोस्तों कि जैसा आप बोलें कि हम आपको बताने लग रहे हैं कि चेस करने वाली टीम जीत रही है, अब डकवर्थ लूस लग गया है तो इसका अपन कुछ नहीं कर सकते हैं। स्कोर देखें तो 191 यहाँ पर बना है पाँच विकेट के नुकसान पर। इसके अलावा दोस्तों के के आर ने 146 रन यहाँ पर बना लिए थे। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि फास्ट बॉलरों को आठ विकेट मिले हैं और स्पिनरों को यहाँ पर चार विकेट मिले हैं। मतलब ओवरऑल देखें यदि दोस्तों मतलब एक रेशो देखें तो छः अनुपात चार का रेशो यहाँ पर चल रहा है। दोस्तों स्पिनरों को थोड़े विकेट कम मिलेंगे, लेकिन फिर भी दोस्तों यदि टीम में ज़्यादा स्पिनर है तो निश्चित तौर पर विकेट ज़्यादा निकालने की पूरी संभावना है। अब बात करें इससे पहले जो 20 सितंबर 2022 को मुकाबला खेला गया था उसकी, तो भारत ने 206 रन यहाँ पर किए थे और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं आठ विकेट फास्ट बॉलरों ने निकाले हैं और चार विकेट यहाँ पर स्पिनरों ने निकाल कर दिए हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें एक और मुकाबले की, तो यहाँ पर फास्ट बॉलरों ने चार विकेट निकाले हैं, स्पिनरों ने तीन विकेट निकाले हैं। यानी देखें तो लगभग लगभग समान चल रहा है, लेकिन फिर भी फास्ट बॉलर यहाँ पर आगे निकल गए हैं। 2019 में खेले गए मुकाबले की बात करें तो यहाँ पर पाँच विकेट फास्ट बॉलरों ने, चार विकेट यहाँ पर स्पिनरों ने निकाले हैं। आगे बात करें कोलकाता नाइट राइडर्स ने सात विकेट से ही मुकाबला जीता था, पाँच विकेट फास्ट बॉलरों ने और तीन विकेट यहाँ पर स्पिनरों ने निकाल कर दिया है। दोस्तों अब यदि बात करें अपन जहाँ यहाँ पर खेले गए पिछले मुकाबले की, तो आप स्कोर कार्ड पर जरा ध्यान दीजिएगा। पंजाब ने 191 किए थे और यहाँ पर आपको दोस्तों मात्र 150 देखने को मिला है। बाकी शिखर धवन 240 रन इन्होंने किए हैं। अब बात करें प्रभसिमरन सिंह के बारे में, तो पिछले मुकाबले में जीरो पर आउट हुए थे और 223 रन इन्होंने वहाँ पर कर कर दिए थे। यानी ओवरऑल देखें तो आपको लगभग लगभग हर प्लेयर थोड़ा बहुत स्कोर कर कर यहाँ पर दे रहा है, जैसे हमने पिच रिपोर्ट में बताया है। अब बॉलिंग की बात करें दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं टिम साउदी जो कि सीनियर प्लेयर हैं, दो विकेट निकाल कर दिए हैं। सुनील नारायण ने एक विकेट निकाला है और उमेश यादव ने एक विकेट निकाल कर दिया है। वरुण चक्रवर्ती जो कि दोस्तों ठीक ठाक बॉलिंग यहाँ पर करते हैं, एक विकेट इन्होंने भी निकाल कर दिया है। अब दोस्तों बात करें सेकंड इनिंग की, तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा दोस्तों लगभग लगभग हर प्लेयर थोड़ा बहुत स्कोर कर कर यहाँ पर दे रहा था। हालांकि ये मैच थोड़ा बारिश के कारण दोस्तों दूसरी इनिंग इतनी अच्छी नहीं हो पाई है, फिर भी ठीक ठाक स्कोर हर प्लेयर ने यहाँ पर कर कर दिया है। और बॉलिंग की बात करें तो शानदार स्विंग गेंदबाज अर्शदीप सिंह ने यहाँ पर तीन विकेट निकाल कर दिए हैं और बाकी सैम करन, नाथन एलिस और सिकंदर रजा को यहाँ पर एक एक विकेट मिले हैं। राहुल चहर ठीक ठाक स्पिनर हैं, मतलब एक विकेट उन्हें भी यहाँ पर मिला है। दोस्तों यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारे लिए आज के मुकाबले में फास्ट बॉलर थोड़ा अहम भूमिका निभाने वाले हैं, जो कि क्वालिटी स्पिनर है दोस्तों, बहुत ही क्वालिटी स्पिनर हैं, उसे आप टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोनों ही टीमों से जुड़े हुए और आंकड़ों के बारे में। दोस्तों रिसेंट मुकाबलों के यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दोनों ही टीमों ने तीन तीन मुकाबले खेले हैं और दो दो मुकाबले जीते हैं। मतलब यहाँ भी देखें तो दोनों ही टीमें लगभग बराबर हैं। और यहाँ पर भी दोस्तों आप ऊपर देख सकते हैं दोनों ही टीमें आप एक बार आमने सामने, मतलब दो बार आमने सामने हुई है और दोनों ही टीमें एक एक मुकाबले जीतने में कामयाब रही है। अब बात करेंगे प्रोबेबली इलेवन के बारे में। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहली चीज़ देखने को ये मिलेगी कि यहाँ पर सिकंदर रजा को आज टीम बाहर करने वाली है, उनके स्थान पर लियाम लिविंगस्टन दोस्तों इस टीम में शामिल होने वाले हैं और बहुत शानदार बल्लेबाज है, आप अच्छी तरह से इन्हें जानते हैं। शिखर धवन पी सिंह। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, जब पहले टीम बैटिंग करेगी तो पी सिंह यहाँ पर बैटिंग करते हुए दिखने वाले हैं, लेकिन यदि यही टीम बाद में बैटिंग करती है तो पी सिंह के स्थान पर आपको जीतेश शर्मा यहाँ पर दिखने वाले हैं और इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पर दोस्तों आपको सिकंदर रजा बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। बाकी देखें दोस्तों Playing 11 तो कह सकते हैं किसी को समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी दोस्तों आपको यही Playing 11 दिखने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ठीक ठाक बॉलिंग भी है इनके पास, नाथन एलिस है, अर्शदीप सिंह है, राहुल चेहर, हरप्रीत बरार, सैम करन यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। बाकी टीम में भानुका राजपक्षे की वापसी हुई है, तो इस बात का इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखिएगा। पिछले मुकाबले में इन्होंने शानदार 50 इसी ग्राउंड पर किया है और शिखर धवन ने 40 का स्कोर इस ग्राउंड पर पिछले मुकाबले में किया है। अब दोस्तों बात करें गुजरात की तरफ से तो हार्दिक पांड्या की यहाँ पर वापसी हुई है। शुभमन गिल आपको ओपन करते हुए दिखने वाले हैं, रिद्धिमान शाह यहाँ पर आपको दिखने वाले हैं, साई सुदर्शन नंबर 3 पर हार्दिक पांड्या की वापसी हुई है। दोस्तों विजय शंकर पिछले मुकाबले में शानदार नॉक इन्होंने किया था तो टीम में शामिल हैं। David Miller, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Mohammed Shami, Josh Little और अल्जारी जोसेफ। अब दोस्तों यहाँ पर बात करें तो दो प्लेयर रहने वाले हैं, एक आर साई किशोर जो कि मतलब बॉलिंग में टीम में शामिल होंगे, वहीं दोस्तों साई सुदर्शन बाहर होंगे। यानी यदि टीम पहले बॉलिंग करती है साई सुदर्शन को प्लेइंग मिलने वाली है, तो दोस्तों यदि बाद में बल्लेबाजी करने आएगी तो साई सुदर्शन बाद में बल्लेबाजी करने यहाँ पर आने वाले हैं। अब दोनों ही टीमों के डेथ बॉलर और स्ट्राइक बॉलर की बात करें तो जो हमारे लिए कॉमन आने वाला है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। खासतौर पर अर्शदीप सिंह पिछले मुकाबले में 3 विकेट निकाले थे, सैम करन 1 विकेट इस ग्राउंड पर निकाल चुके हैं, तो दोनों ही प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और जैसा कि हमने बताया लगभग नंबर 6 तक के बल्लेबाज आपको स्कोर कर कर देने वाले हैं, तो सैम करन हमारे लिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे क्योंकि 15 से 20 रन की उम्मीद हम इनसे यहाँ पर करने वाले हैं। बात करें नाथन एलिस के बारे में दोस्तों तो शानदार पिक है, आप इसको ड्रॉप कर कर नहीं चल सकते हैं। निश्चित तौर पर ये आपको कम से कम 1 और 2 विकेट निकाल कर देने वाले हैं। अब गुजरात की तरफ से देखें तो गुजरात में दोस्तों आपको मोहम्मद शमी की दोस्तों थोड़ी आगे हम बात करने वाले हैं, क्योंकि मोहम्मद शमी अभी तक लगातार विकेट निकाल रहे हैं, खासतौर पर पावर प्ले में। तो पावर प्ले में इनके सामने आने वाले हैं शिखर धवन। और आपको बता दें शिखर धवन अभी तक आईपीएल के इतिहास में मोहम्मद शमी से आउट नहीं हुए हैं और ऐसे में लगभग 170 का स्ट्रेट इनका रहता है, मतलब मोहम्मद शमी शिखर धवन को तो आउट नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों बात करें जॉश लिटिल और हार्दिक पांड्या की, तो दोस्तों दोनों ही मतलब लगभग ये तीनों ही प्लेयर आपको लेकर चलना है, क्योंकि दोस्तों जॉश लिटिल भी निश्चित तौर पर विकेट निकाल कर दे रहे हैं, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हैं और पावर प्ले में हम एक विकेट की उम्मीद जॉश लिटिल से ज़रूर करते हैं। दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे wicket keeping section, batsman, allrounder और इम्पैक्ट प्लेयर के साथ साथ बॉलर की कि किस प्रकार के प्लेयर्स को हमें अपनी टीम में शामिल करना है। लेकिन उसके पहले दोस्तों आप हमारे TELEGRAM चैनल से ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि TELEGRAM चैनल पर हम आपको फाइनल दोस्तों फाइनल Playing 11 देते हैं, फाइनल टीम भी प्रोवाइड कराते हैं और साथ ही साथ दोस्तों लेटेस्ट अपडेट हम वहीं पर आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं। TELEGRAM चैनल से जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। और हाँ दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि दोस्तों पिच रिपोर्ट के बारे में यदि हम बात करें ना तो पिच रिपोर्ट हमसे बेहतर कोई भी नहीं बताता है और इतना डीप दोस्तों प्रेडिक्शन हम देते हैं, खास करके पिच रिपोर्ट का, तो ये आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगी। दोस्तों प्रेडिक्शन के हिसाब से ही आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा। तो अब आगे बढ़ रहे हैं और देखने वाले हैं किस प्रकार के किस प्रकार के सेक्शन से कितने प्लेयर हमें यहाँ पर आज उठाकर चलना है। सबसे पहले बात करेंगे प्रभसिमरन सिंह के बारे में दोस्तों। तो सामने की टीम में आज अच्छे खासे क्वालिटी बॉलर रहने वाले हैं, तो आप इन पर रिस्क लेकर चल सकते हैं, मतलब इनको आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। बाकी बात करें जितेश शर्मा के बारे में दोस्तों, जैसा हमने बताया यदि पहले पंजाब की टीम बैटिंग करती है तो फिर मतलब ये तो ओपन करने ही वाले हैं, जितेश शर्मा नंबर चार पर देखेंगे। यदि बाद में बल्लेबाजी करती है तो पी सिमरन को आज हो सकता है टीम मौका ना दे, जितेश शर्मा से ओपन करवा सकें, यानी ये आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस स्थिति में आपको लगभग ये तो टीम ही बाहर कर देगी, तो इस प्लेयर को भी आप बाहर आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर रिद्धिमान शाह दोस्तों ठीक ठाक प्लेयर हैं, थोड़ा बहुत स्टार्ट जल्दी दे देते हैं, हालांकि दोस्तों विकेट भी फेंक कर चले जाते हैं। तो देखें तो आप रिद्धिमान शाह को ही टीम में शामिल करें, क्योंकि टेस्ट मैच का ये प्लेयर है, टेस्ट मैच ये खेलता है तो निश्चित तौर पर स्विंग गेंदों को ये आसानी से पिक कर लेगा और आपको आसान रन ये यहाँ पर दे देगा। तो देखें तो ये प्लेयर आप आसानी से टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। बाकी बात करें बल्लेबाजों की, तो दोस्तों शिखर धवन के बारे में हमने आपको बताया है, 149 का इनका स्टार रेट रहा है मोहम्मद शमी के सामने, और अभी तक शिखर धवन को शिखर धवन को मोहम्मद शमी आउट नहीं कर पाए हैं और शानदार नॉक अभी तक दोस्तों ले भी रहे हैं, चालीस, छियासी और निन्यानवे नॉट आउट रहे हैं। पिछला मुकाबला आपको याद होगा दोस्तों, अकेला ही एक बल्लेबाज था जो सामने वाली टीम के मतलब सामने वाली टीम जिन्हें आउट नहीं कर पाई थी। बाकी दोस्तों सामने वाली टीम ने नौ विकेट गिरा दिए थे, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। Shikhar Dhawan most of important होने वाले हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के। भानुका राजपक्षे पिछले मुकाबला जो कि इन्होंने यहीं पर खेला है, पचास रनों की नोक यहाँ पर खेली है। हालांकि दोस्तों ये थोड़ा मतलब कह सकते हैं मिस और हिट वाला बल्लेबाज है, यानी इस पर विश्वास सिर्फ आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कर सकते हैं। तो ये है सिलेक्शन हम आपके ऊपर छोड़ते हैं, यदि आप चाहते मतलब आपके मन में है कि भानुका राजपक्षे रन करेगा तो आप लेकर चल सकते हैं। बाकी दोस्तों देखा जाए तो पुराने रिकॉर्ड्स भी इनके इतने अच्छे नहीं हैं, मतलब कंसिस्टेंट ये पारी नहीं खेलते हैं, जल्दी विकेट ये गवा देते हैं। हालांकि पाँच लास्ट मुकाबले में पचास रन इन्होंने इसी ग्राउंड पर किया है, तो ये एक हो सकता है कि आप टीम में शामिल करो। बाकी दोस्तों मैं इसे ड्रॉप कर कर चलने वाला हूँ।
एम शाहरुख खान काफ़ी नीचे आते हैं दोस्तों, तो ये सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करते हैं, इसलिए इसको ड्रॉप हम यहाँ से कर कर चल रहे हैं। अब देखें गुजरात की तरफ से शुभमन गिल, जो कि आप जानते हैं टेस्ट प्लेयर भी है, ओडीआई प्लेयर भी है, मतलब इंटरनेशनल प्लेयर है, स्विंग को आसानी से खेल लेगा। शुरुआत में संभल कर भी खेलता है, इसलिए दोस्तों शुभमन गिल बहुत अच्छा ऑप्शन आज के मुकाबले में कैप्टन वाइस कैप्टनसी का रहने वाला है। तिरसठ का स्कोर किया था एक मुकाबले में, बाकी दोनों मुकाबले में ठीक ठाक स्कोर रहा है और इसके पहले भी आप जानते हैं काफ़ी शानदार फॉर्म में है, तो शुभमन गिल को आप टीम में शामिल कर कर जरूर चलिएगा। Sai Sudharsan left hand batsman है, निश्चित तौर पर दोस्तों अच्छी बल्लेबाजी अभी तक कर रहे हैं और डोमेस्टिक क्रिकेट में दोस्तों स्कोर करते हुए आ रहे हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं बाईस, बासठ और तिरसठ का, तिरपन का स्कोर किया है, तो इस बल्लेबाज को आप टीम में शामिल जरूर करें दोस्तों, निश्चित तौर पर आपको इसको लेकर चलना है। डेविड मिलर की बात करें दोस्तों तो पिछले कुछ मुकाबलों में इनको ज़्यादा मौके नहीं मिले हैं, मतलब काफ़ी नीचे, मतलब देखें टॉप ऑर्डर विकेट नहीं दे रहा था, इसलिए इनको बैटिंग के मौके नहीं मिले हैं। तो डेविड मिलर आज के मुकाबले में एक बहुत अच्छा पिक होने वाला है, खास तौर पर यदि दोस्तों ये टीम पहले बल्ले ये पहले बल्लेबाजी करती है तो दोस्तों स्टार्टिंग में विकेट गिरने की पूरी उम्मीद है और डेविड मिलर यहाँ पर आपको ग्रैंड लीग में डिफरेंट पिक के तौर पर कैप्टन वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन बनने वाला है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, डेविड मिलर को आप लेकर चल सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें, लियाम लिविंगस्टन बहुत बड़ा नाम है दोस्तों, इनके पुराने मैचेस पर ना ध्यान दीजिएगा क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं बहुत शानदार बल्लेबाज है और अच्छी बात यह है कि दोस्तों ऑफ ब्रेक गेंदबाजी भी कर कर ये आपको देने वाले हैं। दोस्तों मतलब बात करें तो 69 बॉलों में 119 रन इन्होंने किए हैं राशिद खान के खिलाफ। सामने की टीम में बहुत शानदार गेंदबाज है राशिद खान, उनके सामने इन्होंने 69 गेंदों में 119 रन ये अभी तक कर चुके हैं और दोस्तों 30 का एवरेज रहा है, वहीं 173 का स्ट्राइक इनका रहा है। दोस्तों ये बात हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आप सोचेंगे कि दोस्तों नंबर पाँच पर ये बैटिंग करने आता है, मतलब मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आ रहा है, तो राशिद खान इनके सामने आने वाले हैं, निश्चित तौर पर इन्हें परेशान करेंगे क्योंकि मन में रहता है कि दोस्तों विदेशी प्लेयर स्पिनरों को अच्छे से नहीं खेलता, इसलिए ये आंकड़े हमने यहाँ पर आपके लिए शो किए हैं। सत्तर लगभग सत्तर बॉलें खेलने के बाद 120 का स्कोर इन्होंने किया है और आप देख सकते हैं 173 का स्ट्राइक इनका रहा है। यानी देखें तो लियाम लिविंगस्टन का यहाँ पर पलड़ा भारी होने वाला है, तो आप इसको ड्रॉ कर कर नहीं चल सकते हैं। सैम करन की बात करें, निश्चित तौर पर टीम में शामिल करना है दोस्तों, बॉलिंग के साथ साथ ये आपको बल्लेबाजी में स्कोर कर कर देने वाले हैं और दोस्तों स्टार्टिंग में बॉलिंग करते हैं और डेथ ओवर्स में भी बॉलिंग करने वाले हैं। बाउंड्रियाँ बड़ी हैं, उसका ये फ़ायदा निश्चित तौर पर उठाने वाले हैं, तो ये कैप्टन वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन आज के मुकाबले में रहने वाले हैं। बात करेंगे हार्दिक पांड्या की दोस्तों, तो ये अभी तक टूर्नामेंट उनके पक्ष में बिल्कुल भी नहीं गया है, दो दो मैच खेल लिए हैं और दोनों ही मुकाबले में रन भी नहीं हैं और विकेट भी इनको नहीं मिले हैं। हालांकि तीन तीन ओवर कवर किए हैं पर विकेट इनको नहीं मिल रहे हैं। और दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये बड़ी बाउंड्रियों जो रहती हैं वहाँ पर अच्छा सिलेक्शन रहते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा अहमदाबाद में जो मैच होते हैं, जो दोस्तों अहमदाबाद में मैच होते हैं, मोटेरा स्टेडियम में या नरेंद्र मोदी जो स्टेडियम है उसमें मैच होते हैं, वहाँ पर ये काफ़ी कारगर बॉलिंग करते हैं। तो ये आपको ड्रॉप नहीं करना है, क्योंकि नंबर चार पर बल्लेबाजी भी करने ये आएंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन भले ही आप इसे ना बनाए, लेकिन टीम में आप शामिल कर कर जरूर चलें। विजय शंकर दोस्तों यूँ तो मैं हर बार इसको ड्रॉप कर रहा हूँ, पिछले मुकाबले में मैंने ड्रॉप किया था, भले ही मैं हार गया था लेकिन मैंने ड्रॉप किया था, क्योंकि दोस्तों ये कंसिस्टेंट प्लेयर मैं नहीं मानता, लेकिन पिछले तीनों मैचों में इन्होंने स्कोर किया है। और दोस्तों आपको बता दें आज भी मैं इसे ड्रॉप कर कर चलने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों ये बड़ा हिट करने को ही देखता है और आज का ग्राउंड काफ़ी बड़ा है, तो निश्चित तौर पर ये जल्दी विकेट गंवाने वाला है। इसलिए दोस्तों विजय शंकर को मैं तो ड्रॉप कर कर चलने वाला हूँ और बाकी सिलेक्शन मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। राहुल तेवतिया बॉलिंग ये कर नहीं रहे हैं, बल्लेबाजी में काफ़ी नीचे आते हैं, तीन मैचेस खेले हैं, एक बार बैटिंग का मौका मिला है, पंद्रह का स्कोर किया है, तो मैं इसे ड्रॉप करूंगा और आपसे सलाह यही है कि आप इसे ड्रॉप कर कर चलिएगा। बॉलर्स पर आते हैं, हरप्रीत बरार को आप ड्रॉप करिएगा, क्योंकि दोस्तों एक भी विकेट अभी तक निकाल कर नहीं दिया है। और इनके ओवर की बात करें तो लगभग लगभग दोस्तों चार ओवर ये नहीं करेंगे, ये बात पक्की है, लगभग दो से तीन ओवर कर सकते हैं, पर इतना अच्छा क्वालिटी स्पिनर नहीं है, तो आप ड्रॉप कर कर चलिएगा। राहुल चहर आपको एक विकेट आसानी से दे सकता है, कब? जब ये पहले गेंदबाजी करता है, यदि बाद में करता है ड्यू के टाइम पे तो वहाँ पर दोस्तों विकेट ये नहीं देगा। अब दोस्तों बात करें अर्शदीप सिंह के बारे में तो आप भी जानते हैं लगातार विकेट टेकर ये गेंदबाज रहा है और कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बहुत अच्छा option grand league head to head लीगों में ये रहने वाला है, क्योंकि किसी भी कंडीशन में दोस्तों दो विकेट की उम्मीद आप इनसे कर सकते हो। बाकी दोस्तों स्टार्टिंग में यदि ये अपनी फॉर्म दिखाते हैं तो ये तीन विकेट भी निकाल कर दे सकते हैं और आज के मुकाबले में तीन विकेट कैप्टन वाइस कैप्टनसी के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा विकेट होने वाले हैं। नाथन एलिस की बात करें तो पिछले मुकाबले में विकेट नहीं मिला है, बाकी पांच विकेट अभी तक निकाल चुके हैं, ठीक ठाक फॉर्म में है, स्पीड काफ़ी अच्छा है और स्पीड अच्छा है मतलब बल्लेबाजों के बल्ले को ये टेढ़ा करने वाले हैं। बल्लेबाज जब बल्ला टेढ़ा कर देंगे तो निश्चित तौर पर गेंद खड़ी होने वाली है और यहाँ पर ये विकेट निकाल देंगे, तो नाथन एलिस को ड्रॉप करने की गलती बिल्कुल भी ना करें। राशिद खान लगातार विकेट निकाल रहे हैं दोस्तों, तो आज की टीम आज के लिए भी अच्छा पिक होने वाला है, पर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने से इन्हें बचें, खास तौर पर small league head to head लीगों में। टीम में शामिल आप कर कर जरूर चलिएगा। मोहम्मद शमी दोस्तों जैसा हम बता रहे हैं शिखर धवन के सामने थोड़ा कमज़ोर साबित हुए हैं, पर और बल्लेबाज भी हैं, उन्हें ये आउट कर सकते हैं और डेथ ओवर्स में भी दोस्तों विकेट निकालने की क्षमता इनमें है, तो मोहम्मद शमी को भी आपको लेकर चलना है। यानी ओवरऑल देखें दोस्तों तो आपको बल्लेबाज और बॉलर्स का लगभग बराबर रेशियो आज के मुकाबले में लेकर चलना है। जॉश लिटल अच्छा गेंदबाज है, विकेट टेकर गेंदबाज है, हालांकि तीन मैचेस खेले हैं, दो ही विकेट निकाले हैं, पर दोस्तों पहले यदि गेंदबाजी ये टीम करती है तो जॉश लिटल हमारे लिए अच्छा पिक आज के मुकाबले में होने वाले हैं। अल्जारी जोसेफ जो कि सिर्फ डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करने आते हैं, इसलिए लगातार टीम के लिए दो दो विकेट निकाल कर दिए हैं और आपको इस प्लेयर को लेकर जरूर चलना है, अच्छा पिक है, आप नहीं ड्रॉप कर सकते हैं।
इंपैक्ट प्लेयर की बात करें दोस्तों तो पी सिंह के बारे में हम कर चुके हैं। सिकंदर रजा कोई खास इंपैक्ट प्लेयर नहीं है, आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। ऋषि धवन को भी ड्रॉप करिएगा दोस्तों। मोहित राठी एक ऐसा गेंदबाज है जो आज के मुकाबले में बॉलिंग करने आ सकता है, लेकिन डोमेस्टिक क्रिकेट दोस्तों इन्होंने बिल्कुल भी नहीं खेले हैं, खासतौर पर टी ट्वेंटी के, यानी टी ट्वेंटी का एक्सपीरियंस इन्हें नहीं है, इसलिए हम ड्रॉप करेंगे। भले ही ये बॉलिंग करने आए, हम इन्हें ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं। साई सुदर्शन लगातार टीम के लिए परफॉर्मेंस कर रहे हैं। दोस्तों साई सुदर्शन बाहर जाएंगे तो रवि श्रीनिवासन साई किशोर अंदर आने वाले हैं। चलो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, यानी ज़्यादा अंतर नहीं है, आप इसी के साथ अपनी टीम तैयार कर कर चलिएगा। बेंच स्ट्रेंथ से कोई प्लेयर टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी हम TELEGRAM चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे। TELEGRAM चैनल से नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM चैनल से आप जरूर जुड़ जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। दोस्तों अब चलते हैं फाइनल टीम की तरफ और इसी प्लेइंग इसी Playing 11 के हिसाब से हम आपको टीम तैयार कर कर देने वाले हैं, तो इसको भी दोस्तों आप ध्यान देकर जरूर जाइए। दोस्तों अब यहाँ पर बात करें तो रिद्धिमान शाह जो कि एक पिक हमें लेकर चलना है विकेट कीपिंग से, तो हम यहाँ पर रिद्धिमान शाह के साथ गए हैं। हालांकि ऑप्शन में दो प्लेयर जितेश शर्मा और पी सिंह भी हैं, लेकिन रिद्धिमान शाह टेस्ट मैच यानी इंटरनेशनल मैचेस को देखते हुए हमने इसे लिया है। बाकी दोस्तों साई सुदर्शन आज थोड़ा ऐसा रहने वाला है, मतलब टीम बनाते टाइम मन में आया था कि ये आज परफॉर्मेंस नहीं करेगा, क्योंकि इसके स्थान पर आपको एक गेंदबाज बढ़ाना होगा, यानी कि नाथन एलिस और दोस्तों जॉश लिटिल, दो ऑप्शन यहाँ पर हैं, तो इनको भी ड्रॉप हम किए हैं, लेकिन इनके स्थान पर हम दो में से दोस्तों नाथन एलिस को टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। ये हम फाइनल अपडेट आपको TELEGRAM चैनल पर प्रोवाइड कराएंगे। बाकी लियाम लिविंगस्टन, हार्दिक पांड्या और सैम करन, आपको इनको किसी भी हालत में ड्रॉप नहीं करना है। लेकिन परफॉर्मेंस की बात करें तो हार्दिक पांड्या पर आप रिस्क ले सकते हैं, खासतौर पर ग्रैंड लीग में, क्योंकि कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। बाकी दोस्तों एक और चीज़ आपको देखने को मिली होगी कि जो विदेशी प्लेयर दोस्तों टीम में शामिल होते हैं, आते ही परफॉर्मेंस नहीं कर पाते हैं, सिर्फ इसी बात को लेकर आप इस पर भी रिस्क ले सकते हैं और यहाँ से आप जॉश लिटिल को टीम में शामिल कर चल सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर बहुत अच्छे ऑप्शन ये दोनों ही रहने वाले हैं, क्योंकि दोनों ही बल्लेबाज काफ़ी अच्छे हैं। इसके अलावा एक सैम करन दोस्तों यहाँ पर अच्छा ऑप्शन आपको दिखेगा। बाकी ग्रैंड लीग की बात करें तो यहाँ पर आपको दोस्तों अर्शदीप सिंह और अल्जारी जोसेफ अच्छा ऑप्शन रहने वाले हैं, इन्हें आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाकर चल सकते हैं। फाइनल टीम हम आपको प्रोवाइड कराएंगे TELEGRAM चैनल पर, तो दोस्तों आप TELEGRAM चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर कर जरूर जाइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।